कांग्रेस ये समझ रही है कि ये जो बजट है वो हमारे चुनावी वर्षों के बजट की तरह है, लेकिन सरकार इतना एक्शन मोड में है। लेकिन आप देखिए सरकार की मंशा क्या है। कई कांग्रेस विधायकों ने भी ऑफ द रिकॉर्ड भी और रिकॉर्डेड भी कहा है कि बजट बहुत अच्छा है। एक विधायक मुख्यमंत्री जी से मिलने विधानसभा में ही आए तो वो बोल रहे थे कि हमको कांग्रेस सरकार में कुछ नहीं मिला था, लेकिन हमें आज इस बजट में बहुत कुछ मिला।
Bayana से विधायक ऋतु बनावत हमारे साथ हैं। आपको बता दें कि BJP ने हालांकि इनका टिकट काट दिया था, लेकिन ये निर्दलीय लड़े और जीते और उसके बाद शिवसेना के साथ में जुड़े शिंदे गुट वाली। और विधानसभा में अभी पिछले कुछ दिनों से ऋतु जी काफ़ी चर्चाओं में हैं, जानेंगे करेंगे इनसे कुछ खास बात। मैम, बजट में अभी भरतपुर को काफ़ी कुछ मिला है, आपने धन्यवाद भी दिया है सीएम साहब का, जी दिया जी का।
अभी मिल के आ रही हूँ मैं धन्यवाद।
तो क्या कुछ ऐसी सौगातें हैं जो आप चाह रही थी आपके क्षेत्र को मिली और क्या बाकी रह गई?
देखिए, ऐसा है कि Bayana विधानसभा क्षेत्र काफ़ी लंबे समय से इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में, बड़े काम तो बहुत दूर की बात है, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में बहुत पिछड़ा हुआ था। और मेरे बनने के बाद मैंने यही प्रयास किया विधानसभा में पहले दिन से बोलने से लेके, मुख्यमंत्री जी को कहने से लेके, मंत्री जी को कहने से लेके, यही किया कि हमारा सबसे पहले इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो, चाहे वो बिजली का हो, चाहे पानी का हो, चाहे सड़कों का हो, चाहे चिकित्सा का हो। तो लगातार मेरा प्रयास रहा और मैंने 220 केवी के लिए कहा था मुख्यमंत्री जी, क्योंकि भरतपुर से भी आते हैं और उनका स्नेह आशीर्वाद सदैव बना रहा है, तो उन्होंने हमें बिजली के क्षेत्र में 220 केवी का जीएसएस इस बजट में प्रदान किया। साथ ही चिकित्सा की बात करें तो हमारे यहाँ पर दो उपखंड हैं, रूपबास और Bayana. दोनों ही उपखंड के दोनों ही हॉस्पिटल को उन्होंने आपका एसडीएच कर दिया। और एक मॉडल सीएचसी की बात कही तो रुदावल मॉडल सीएचसी भी हो जाएगी। तो चिकित्सा के क्षेत्र में जो इतने सालों में नहीं हुआ वो एक बड़ा अचीवमेंट हमारे लिए है और हमने हासिल किया है। मुख्यमंत्री जी ने पूरा आशीर्वाद हमारे ऊपर रखा है। सड़कों की स्थिति जो है, हमारे क्षेत्र में सड़कों की स्थिति की बात करें तो स्टेट हाईवे के अलावा कोई भी सड़क ऐसी नहीं है जो सही हो। और कल जो कुछ परिवर्तन हुआ उसमें हमें एक, एक सड़क भी उसमें 10 करोड़ की मिली है। थाने की बात चल रही थी तो बंद बारेठा थाना की बात थी, वो भी हमें मिल गया है।
रूपबास के शाही तालाब की बात हम लगातार करते आ रही हूँ। रूपबास का शाही तालाब भी अभी भी मुख्यमंत्री जी से मेरी भेंट हुई तो उसमें भी मैंने उनको कहा और उन्होंने आश्वासन भी दिया कि ऋतु ये काम भी करेंगे। तो कुल मिलाकर इंफ्रास्ट्रक्चर, पानी की बात है अमृत टू की, उसमें भी बयाना रूपबास का नाम है। जीएसएस की बात है 220 केवी तो है ही है, साथ ही जो 33 केवी के जीएसएस एक एक सौ बत्तीस हमारे यहाँ बन रहा है, जिसका काम अभी तक चल ही रहा है, क्यों लेकिन मैं ये भी बहुत बहुत धन्यवाद दूंगी कि जिस जिस तरह बजट आया उसमें पहली बार भरतपुर विधान भरतपुर ज़िले की ज़िले का नाम भी बार बार पुकारा गया और साथ में उनकी विधानसभाओं की रूपबास में बस स्टैंड मिला। बस स्टैंड की बहुत समस्या थी। बयाना बस स्टैंड अभी अवेटेड है, होगा, ज़रूर हो जाएगा। अभी जगह हम देख रहे हैं और शायद अगली बार में वो भी हो जाएगा। तो ये कहना कि इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में खूब अच्छा काम बजट में हमको मिला है, अच्छा काम मिला है और आगे जो संशोधित बजट आने वाला है उसमें भी पॉसिबिलिटीज़ हमारे लिए हैं कि ये जो बजट आया, कांग्रेस ये समझ रही है कि ये जो बजट है वो हमारे चुनावी वर्षों के बजट की तरह है, लेकिन सरकार इतना एक्शन मोड में है। उन्होंने बोला कि मंत्रियों को आपने पहले भेज दिया और अधिकारियों को पहले भेज दिया, बजट अभी पास हुआ नहीं। लेकिन आप देखिए सरकार की मंशा क्या है। सरकार संदेश देना चाहती है कि हम काम करके दिखाना चाहते हैं, इसलिए उन्होंने कि आप शुरू तो हुई है, बजट तो होना ही है। ये तो सबको ही पता है कि बजट जो जो घोषणाएं हो चुकी हैं वो निश्चित तौर पर बजट में होनी ही है, क्योंकि पास होने वाला है सदन में। तो उन्होंने सब चीज़ों को एक क्रम शुरू कर दिया।
देरी ना होता।
हाँ, जो योजनाएं धरातल पर जल्दी से जल्दी पहुँचे। मैं खुद मंत्री जी के साथ साथ में थी, सुरेश जी रावत भरतपुर के प्रभारी मंत्री हैं, उनसे उनके साथ मीटिंग में थी। उनके क्लियर इंस्ट्रक्शन थे जो सरकार से सरकार के थ्रू उनके पास थे कि हमें काम करके दिखाना है। उन्होंने खुद एक एक जगह जाके जहाँ जहाँ चीज़ें प्रस्तावित हैं वो जाके बस में जाके देखी, किया, अधिकारियों को दिया कि भाई हमें जल्दी से जल्दी चीज़ें करके दिखानी है। तो सरकार पूरा एक्शन मोड में है, पूरा काम करने की नीयत, नेक नीयत रखती है। तो मैं ये कहूँगी, और कई कांग्रेस विधायकों ने भी ऑफ द रिकॉर्ड भी और रिकॉर्डेड भी कहा है कि बजट बहुत अच्छा है। कल मैं एक विधायक जो वित्त मंत्री जी का भाषण हुआ उसके बाद में एक एक विधायक मुख्यमंत्री जी से मिलने विधानसभा में ही आए, तो वो बोल रहे थे कि हमको कांग्रेस सरकार में कुछ नहीं मिला था, लेकिन हमें आज इस बजट में बहुत कुछ मिला। तो और कांग्रेस के विधायक थे, तो निश्चित तौर पर राजस्थान की समग्र कॉन्स्टिट्यूंसीज को लेकर बहुत अच्छा बजट है, जनता के लिए बहुत अच्छा बजट है। और कहते हैं ना कि शुरुआत अच्छी है तो आगाज़ भी बहुत अच्छा, आगाज़ अच्छा है तो बहुत आगे तक हम जाएंगे।
साथ ही लगातार मांग उठ, उठा रही हूँ, कोशिश कर रही हूँ जो जनता ने मेरे ऊपर विश्वास किया है उसको प्रूव कर पाऊँ। हंड्रेड परसेंट सेटिस्फेक्शन दूँ ये तो पॉसिबल नहीं है, बट मेरा प्रयास लगातार यही रहता है कि जनता को जिस जिस लिए मुझे विधानसभा भेजा है उसकी उनको भी लगे कि हाँ हमारी बात कह रही है और ये पूरी कोशिश दिल तहे दिल से कर रही हूँ।
वित्त मंत्री खुद एक महिला हैं, आप महिला हैं और भरतपुर और उसके आसपास की विधानसभाओं की अगर बात करें तो महिला शिक्षा एक बहुत बड़ा सवाल है। हालाँकि ऐसा नहीं है कि वहाँ काम नहीं हुए, लेकिन अभी भी वहाँ पे महिला शिक्षा को लेके बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। उस आसपास भरतपुर और उसके आसपास की जो बच्चियाँ हैं उनको उच्च शिक्षा के लिए कहीं ना कहीं या तो जयपुर आना पड़ता है या कहीं और बाहर जाना पड़ता है। उसके लिए कोई विशेष आपकी कार्य योजना या मांग?
देखिए, महिलाओं की महिला शिक्षा की, बच्चियों की शिक्षा की बात हो तो अभी अलग से सभी विधायकों को तीन करोड़ का बजट भी दिया गया था कि जो स्कूल आपके बिल्डिंग्स नहीं हैं, मतलब मैं ये कहूँगी कि पिछले कई सालों से इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में बात नहीं हुई, उस शिक्षा भी उसमें महत्वपूर्ण हिस्सा है और शिक्षा के क्षेत्र में बहुत कुछ होना चाहिए। मेरे विधानसभा क्षेत्र की बात करें तो हमारे यहाँ जब BJP government थी तभी देवनारायण कॉलेज, देवनारायण स्कूल, ये चीज़ें आ चुकी हैं पहले ही और हम शिक्षा महिला शिक्षा की तरफ, बच्चों की शिक्षा की तरफ पूरा ध्यान भी दे रहे हैं। जहाँ भी गर्ल्स स्कूल की कोई प्रॉब्लम्स होती है, अभी भी एक स्कूल था, रुदावल का स्कूल है, उसमें भी मेरा जाना हुआ था, बच्चियों से मिलना हुआ था, तो उनकी समस्याओं को ध्यान में है। टीचर्स की जो कमी है उसको भी पूरा करने का पूरा प्रयास हम शिक्षा मंत्री जी से मिलकर करने वाले हैं। मैंने उनको लिख के भी दिया है कि कहाँ कहाँ मेरे यहाँ पोस्ट खाली हैं। बिल्डिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर जो डेवलप करना है उसमें मैं और सरकार पूरी साझेदारी निभाएंगे, वो चाहे मेरे विधायक कोष से हो या सरकार दें, तो हम मिलकर प्रयास कर रहे हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में कोई प्रॉब्लम नहीं हो। रही बात टीचर्स और उनकी, तो भर्तियों में भी हमें मिलेंगे और अभी जब रिसेंट आपके ट्रांसफ़र्स होंगे उसमें भी हम पूरी कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षक हमारे यहाँ लग पाए।
एक और आ, सबसे बड़ी जो समस्या उस पूरे क्षेत्र की है भरतपुर और उसके आसपास की बयाने की, नदबई की, अपराध, वो भी महिलाओं को लेके अपराध। पिछले अशोक गहलोत सरकार में BJP ने, आपने खुद ने बहुत इसको मुद्दा भी बनाया था, लेकिन अब वही लोग विपक्ष में बैठ के आप लोगों को महिला अपराध को लेके घेर रहे हैं। उसे लेकर क्या कुछ भरतपुर और आसपास और आपके विधानसभा क्षेत्र में क्या स्थिति है, आगे आपने क्या मांग करी है इसे लेकर?
देखिए, महिला अपराधों की जहाँ तक बात है, जो कांग्रेस शासन में के टाइम पे हो रहा था उसमें निश्चित तौर पर बहुत गिरावट आई है। आप देखिए, कांग्रेस सरकार के समय में ऐसी स्थिति हो गई थी कि अखबार पढ़ते हुए भी डर लगता था। पर डे कोई महिला के साथ, कोई बच्ची के साथ, दू, दूध मुई बच्ची को तक नहीं छोड़ा गया। और जब से BJP government आई है, मैं इंडिपेंडेंट विधायक हूँ, लेकिन ये कहने में कहीं अतिशयोक्ति नहीं है कि जब से BJP की सरकार आई है तब से लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति अच्छी बनी है। और निश्चित तौर पर जो अपराधों की बात है, महिला अपराधों की बात है, तो उसमें जो गिरावट आई है वो भी मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व की वजह से आई है। और भरतपुर पर विशेष फोकस है। वहाँ के जो पुलिस के अधिकारी हैं, चाहे एसपी हों चाहे एजी साहब हों, सब लोग कहीं अपराध की बात आती है तो वो एक करंट एक्शन, एक्शन लेते हुए काम करते हैं। और उसकी रोकथाम के लिए एक अवेयरनेस भी होनी चाहिए। अवेयरनेस की कोशिश हम पूरी करते हैं। मैं आपको बताऊं कि मेरे विधानसभा क्षेत्र में डांग का भी इलाका आता है, आंदोलनकारी जो पीलूपुरा का वो रहा वो भी आता है, लेकिन लेकिन मैंने पंद्रह साल से मैं राजनीति में वहाँ काम कर रही हूँ, घर घर देखा है, ऐसी कोई बात नहीं है, चीज़ें होती हैं लेकिन उनको सुधारा जा सकता है। और ऐसा भी नहीं है कि अपराध बढ़ता जा रहा हो। मेरी विधानसभा क्षेत्र में तो भगवान की दया से सब शांति है और मैं खुद विधायक हूँ, हमारे मुख्यमंत्री जी विधायक, डिप्टी सीएम साहब विधायक हैं, वे डिप्टी सीएम साहब महिला हैं, तो कुल मिलाकर ये कहूँ कि महिला अपराधों में कमी आना निश्चित तौर पर होगा। आप देखिए बजट में दिया है कि स्क्वाड बनाए जाएंगे, बालिका स्क्वाड बनाए जाएंगे, जहाँ पर छेड़छाड़ी छेड़छाड़ी की और ये सब घटनाएं होती हैं उन पर रोक लगेगी, निर्भया स्क्वाड बनेंगे। तो निश्चित तौर पर इम्प्लीमेंट जब धरातल पर होगा तो महिला अपराधों में पूरे राजस्थान में कमी आएगी।
एक सवाल और है, कल ही आ, की सुर्खियां हैं देर रात की, पूर्व जलदाय मंत्री महेश जोशी के करीबी संजय बड़ाया को आ, पुलिस का शिकंजा उन पर कसा है और ये मामला भी अगर उठा तो डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा जी की वजह से उठा और पिछली सरकार में कई मामले किरोड़ी लाल जी की वजह से उठे हैं, लेकिन इस सरकार में क्या आपको ऐसा लगता है कि क्या उनकी नाराज़गी है, क्या सरकार मुख्यमंत्री जी उनकी सुन नहीं रहे कि उन्हें ऐसा फैसला लेना पड़ा कि मैं इस्तीफ़ा दे रहा हूँ और वो विधानसभा जब से शुरू हुई है वो आ भी नहीं रहे, उन पर आपका क्या स्टैंड है?
देखिए, मेरा मैं, मैं तो स्टैंड लेने वाली कौन होती हूँ। ये हमारे जो किरोड़ी लाल जी मीणा हैं वो वयोवृद्ध वरिष्ठ नेता हैं और निश्चित तौर पर बहुत एक्टिव लीडर हैं, बहुत बड़े लीडर हैं। उनके बारे में कुछ कहना, उनके किसी कदम पर सवाल उठाना, मेरे मेरे को नहीं लगता कि मैं उस उस पर सवाल उठाने के योग्य हूँ।
और जहाँ तक मुख्यमंत्री जी से बात हुई, वो तो मुख्यमंत्री जी के बारे में भी कह रहे हैं कि भाई हाँ मेरी उनसे बात हुई है, मेरी उनसे कोई शिकायत नहीं है। तो ये कहना कि नाराज़गी में उन्होंने ऐसा किया, मुझे लगता नहीं है ऐसा है। विधानसभा नहीं आने की बात है तो विधानसभा से उन्होंने परमिशन ली है, ऐसा तो कई कई कारण हो सकते हैं। तो ये कहना मैं उनके बारे में क्या कह सकती हूँ, लेकिन आ, सम्मान उनका पार्टी में कहीं भी कम नहीं है। पार्टी में क्या किसी भी व्यक्ति के मन में जो सदन में भी सम्मान है उनका, वो बराबर है।
ये तो रही प्रदेश की बात। अब आ, कुछ सवाल महाराष्ट्र को लेके, शिवसेना शिंदे गुट को लेके। अभी आप लोग शायद मिलने भी गए थे, तो क्या आगे आने वाले समय में, क्योंकि आप जीत के आए हैं, आगे आने वाले समय में सरकार के अंदर कैबिनेट में किसी मंत्री पद के लिए आपकी तरफ से कुछ डिमांड रखी गई है, या जो अब कार्य समितियां बनेंगी, कमेटियां बनेंगी, उसमें कोई पद?
<laughs> देखिए, ऐसा है कि मैं तो इंडिपेंडेंट विधायक हूँ। मैंने सरकार को यहाँ पर फर्स्ट डे ही जब जीत के आने के बाद दो दिन बाद ही मैंने समर्थन दे दिया था। इनक्लोज वो डिस्क्लोज बाद में हुआ और इस बीच में शिंदे ग्रुप से मेरे को इनविटेशन आया कि आप महाराष्ट्र आइए, मिलने आइए। मैंने उनको भी वहाँ समर्थन दिया, क्योंकि बेसिकली हमारा जो आइडियोलॉजिकल लेवल है उस पर हम एक ही हैं, चाहे वो बीजेपी ले लो आप, चाहे शिवसेना ले लो, तो एनडीए का हिस्सा है। हम यहाँ भी सरकार के साथ हैं। और जहाँ तक मंत्री बनने की और इन सब की बात है, ऐसी कोई बात हुई नहीं है। ये तो मुख्यमंत्री जी के विवेक, क्योंकि मंत्री बनना उनके विवेक पर, उनका विवेकाधिकार है, उनका अधिकार है कि वो क्या करते हैं। ऐसी कोई विशेष कोई बात नहीं है, लेकिन सपोर्टिव हम हैं, यहाँ पहले से ही हम सपोर्टिव हैं। और शिवसेना से बात होने के बाद में होना ही है, तो हम बिल्कुल बिल्कुल लगातार सपोर्ट कर रहे हैं पार्टी को।
एक आखिरी सवाल है, एक आप, एक रविंद्र सिंह भाटी और एक राहुल कस्वां, आप तीनों ही बीजेपी का हिस्सा थे, तीनों के ही टिकट कटे, तीनों निर्दलीय लड़े और तीनों जीते, इस पर आप क्या कहेंगी? और क्या मुख्यमंत्री जी से या बीजेपी आला कमान से इस बारे में कभी आपकी कोई बात हुई पहले, चुनाव से पहले, कि भाई इन दोनों को भी वापस से साथ लाया जाए, वापस से मनाया जाए, या आगे आपकी बात हुई चुनाव के बाद?
देखिए, पार्टी ने ये निर्णय क्यों लिया, ये पार्टी का निर्णय था, जनता का निर्णय जनता ने दिया। और परिवार में छोटी मोटी खटपट होती रहती है, है ना, उस पर इतना ज़्यादा उसको लेकर बैठना पॉलिटिकली अच्छा भी नहीं माना जाता। और जैसा मैंने कहा कि हमने जीतने के बाद तुरंत ही पार्टी को सपोर्ट किया था, लेटर मैंने बहुत पहले दे दिया था।
सीपीजी जोशी हमारे अध्यक्ष थे पार्टी के, उनको लेटर मैंने बहुत पहले दे दिया था। मुख्यमंत्री जी क्योंकि भरतपुर से ही आते हैं तो उनका स्नेह आशीर्वाद तो मेरे पे शुरू से रहा है, पर परिस्थितियाँ जो भी रहीं उन चीज़ को भूल के, जिस दिन चुनाव ख़त्म हुआ, रिज़ल्ट आया, उसके बाद में उस चीज़ को भूल के मैंने अपनी समस्त जनता जनार्दन को मेरे घर पे बुलाया। और जब तक तो आ, सरकार किसकी बनेगी वो रिज़ल्ट भी डिक्लेयर नहीं हुआ था, एक दिन पहले ही बुलाया था। तो सब लोगों ने कहा कि आपकी जो वो रही है, पृष्ठभूमि रही है, उसी के साथ जाना है, करना है, तो इसलिए हम उनके साथ हैं। और मेरा कोई भी फैसला मैंने कभी भी जनता के बिना नहीं लिया। इवन इलेक्शन लड़ने का भी फैसला जो था वो जनता ने लिया। आप देखिए कि ये चुनाव आप मेरे क्षेत्र में जाएंगे तो आप देखेंगे कि ये चुनाव मैंने नहीं लड़ा, जनता ने लड़ा, जनता ने जिताया। क्योंकि मैं जितनी मेहनत कर सकती थी उससे ज़्यादा मेहनत कार्यकर्ताओं ने की। उसी का परिणाम था कि इकतालीस हज़ार मार्जिन लाना बहुत बड़ी बात थी और सबकी मेहनत काम आई, हम जीत कर आए। और पार्टी ने भी हमको सम्मान दिया, ऐसी बात नहीं है, पार्टी ने पूरा सम्मान दिया। आप मतलब कहते हैं ना कि प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती। आप देख रहे हैं रुब्बास विधान Bayana रुब्बास विधानसभा को बहुत कुछ मिला है इस बजट में। अगर पार्टी ने हमें दिल से नहीं अपनाया होता तो ऐसा नहीं होता। तो सब अच्छा है और अच्छे की हम उम्मीद भी करते हैं आगे भी।
आपकी इन दोनों से, राहुल कस्वां जी से, भाटी जी से आपकी कभी बात हुई हो चुनाव से पहले, चुनाव के बाद?
भाटी जी तो मेरे साथ सदन में है, राहुल जी से मेरा इतना मिलना नहीं हुआ है, लेकिन भाटी जी तो सदन में हैं तो बातचीत होती रहती है, नॉर्मल बातचीत तो होती है।
क्या कभी आपकी तरफ से ऐसा कहा गया कि ठीक है गिले शिकवे भूलिए और वापस आ जाइए?
हाँ, लोकसभा इलेक्शन से पहले भाटी जी को मैंने भी, आक्या जी ने भी, हमने दोनों ने ही कहा था कि छोड़ो उसको, और पर वो वो भी उस समय उन्होंने ये कहा कि वो भी जनता के वजह से मजबूर हैं, ऐसा उन्होंने बताया। अब एक दिन हम बैठे थे ऑफ द रिकॉर्ड, आराम से बैठे थे, बात कर रहे थे, तब उन्होंने कहा था, कोशिश पूरी करी थी।
ये थे हमारे साथ ऋतु बनावत जी और बड़ी बेबाकी से इन्होंने अपनी बात रखी। बजट को लेकर भी इन्होंने कहा कि कई ऐसी चीज़ें थीं जो इन्होंने मांगी थी, जनता के लिए मांगी थी, वो उन्हें मिली और जो नहीं है वो आगे भी ये मांग रखेंगे मुख्यमंत्री जी से, वित्त मंत्री जी से, जो इन्हें पूरा विश्वास है कि वो चीज़ मिलेगी। महिला अपराध हो, महिला शिक्षा हो, चिकित्सा हो, हर क्षेत्र में कुछ ना कुछ भरतपुर के आसपास विधानसभा, इनकी विधानसभा को मिला है। और रही बात समर्थन की, जो ये पहले ही दे चुके हैं और आगे भी सरकार के साथ कदम से कदम मिलाकर चलेंगी। और जो विपक्ष जो घेरने की कोशिश कर रहा है वो बहुत बेबुनियाद तरीके से बातें कर रहा है, उसका कोई सिर पैर नहीं है। विपक्षियों को भी इन्होंने करारा जवाब दिया है कि आपके ही कुछ विधायक आके बजट की तारीफ कर रहे हैं तो आप किस वजह से उस बजट की बुराई कर रहे हो। बिना बात किसी को भी घेरना सही नहीं होता। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।